नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel pcsnp Tech में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से pcsnp ayurveda clinic software का यूज़ करके आप daybook की क्लोजिंग और ओपनिंग कर सकते हैं, कि आपके पास कितना अमाउंट अभी है, ओपनिंग अमाउंट कितना है, क्लोजिंग अमाउंट कितना है। डेली का आप ये चेक कर सकते हैं कि कितना क्लोजिंग है, कितना ओपनिंग है। जब भी आप ओपनिंग करें तो ओपनिंग करते समय जो भी करेंसी आपके पास अवेलेबल है उस करेंसी का पूरा रिकॉर्ड आप मेंटेन कर सकते हैं और क्लोजिंग करते समय भी करेंसी का पूरा रिकॉर्ड आप मेंटेन कर सकते हैं। बिना ओपनिंग और closing currency को डाले हुए आप डे एंड के प्रोसेस को परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, वो आपको डालना मैंडेटरी है। अगर किसी clinic में कोई ऑपरेटर है जो कैश कलेक्शन को मेंटेन करते हैं तो उनको daybook में जो ओपनिंग और closing currency है उसको एंट्री करना मैंडेटरी है। तो उसको किस तरह से आप मैनेज करेंगे, चलिए देखते हैं। सबसे पहले जाएंगे daybook Master में। daybook Master में आप देख पा रहे हैं रनिंग डेट, जिस भी डेट में सॉफ्टवेयर रन कर रहा होगा वो डेट आपको यहाँ शो होगी। लेकिन जो ओपनिंग डेट है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एक करंट ओपनिंग डेट लिखी हुई है कि जो सॉफ्टवेयर की ओपनिंग डेट है वो 6 तारीख है, यानी कि आपका सॉफ्टवेयर तो रनिंग डेट 22 है, यानी कि जो सिस्टम की डेट है, लेकिन जो सॉफ्टवेयर जिस डेट में रन कर रहा है, यानी कि जहाँ पे हमने लास्ट क्लोजिंग की थी और ओपनिंग हुई थी, तो वो है 6 मार्च 2022। Then यहाँ पे आप वाउचर की भी एंट्री कर सकते हैं। अगर कोई वाउचर है जिसको जैसे रिसिप्ट है, पेमेंट है, एक्सपेंसेस है, आपने किसी से कुछ रिसीव किया या आपने किसी को कुछ पेमेंट करी, या आपके ऑफिस के जो खर्चे हैं, clinic के जो एक्सपेंसेस हैं, लाइक इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस हो गए, इंटरनेट चार्जेस हो गए, टी हो गया, वाटर हो गया, तो इस तरह के चार्जेस को भी आप मतलब इस तरह के खर्चे को भी आप यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं, पेमेंट को आप एंट्री कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि ओपनिंग बैलेंस 14,844 है और क्लोजिंग बैलेंस 15,904 है। अब हम opening currency, यहाँ पे डे क्लोज का ऑप्शन इनेबल्ड है। हम अगर डे क्लोज पे विदाउट opening currency या closing currency डाले हुए कोशिश करते हैं, हम डे क्लोज करेंगे तो यहाँ पे तुरंत मैसेज आएगा, please enter collection of morning shift then day close will perform. तो अब हमको जो opening currency है उसका रिकॉर्ड पूरा यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। मान लीजिए 2000 रुपीज़ के हमारे पास 7 नोट्स थे, हमने एंटर कर दिए। अब यहाँ पे टोटल बता दिया जाएगा अभी बैलेंस कितना बचा हुआ है। 500 के हमारे पास 1 नोट था तो हमने एक करेंसी डाल दी। Then 100 के हमारे पास 2 नोट्स थे, हमने वो डाल दिया। 20 के हमारे पास 1 नोट था, हमने वो डाल दिया। Then उसके बाद हमारे पास 50 के 2 नोट्स थे, हमने वो एंट्री कर दी। Then उसके बाद 10 के 2 नोट्स थे, हमने वो एंट्री कर दी। Then उसके बाद 2 के 1 करेंसी थी, हमने वो एंट्री कर दी। एक काम को एक दो करेंसी थी, हमने वो एंट्री कर दी। तो इस तरह से अब यहाँ पे बैलेंस देखिए, टोटल तो 14,844 है, लेकिन जो उसका बैलेंस है अब 0 बचा, यानी कि सारी करेंसी हमने एंट्री कर दी। अब हम यहाँ पे सेव करेंसी पे क्लिक करेंगे तो opening currency सेव्ड सक्सेसफुली। अब उसी तरह से हम closing currency को परफॉर्म करेंगे। closing currency में भी हम 2000 के 7 नोट, 200 के 5 नोट्स, 100 के 5 नोट्स, 50 के 5 नोट्स, 20 के 5 नोट्स, then 10 के 5 नोट्स एंड 2 के 2। Then उसके बाद हम इसको सेव करेंसी पे क्लिक करेंगे। अब closing currency opening currency दोनों की एंट्री हो गई। अगर इसी बीच किसी सिस्टम से ऐसा हो कि कोई ट्रांजेक्शन परफॉर्म हो गई, मान लीजिए AR receipt हो गई या कोई एक्सपेंसेस परफॉर्म हो गया, या मान लीजिए ऐसा हो गया कि कोई बिल जनरेट हो गया, तो उस समय क्लोजिंग बैलेंस जो है इंक्रीज कर जाएगा। तो जैसे आप डे क्लोज करोगे, अगर क्लोजिंग बैलेंस इंक्रीज हो चुका होगा तब भी यहाँ पर उस पूरी करेंसी को डाले बिना आप आगे डे क्लोज परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। Then हम डे क्लोज पे क्लिक करेंगे। अब डे क्लोज सक्सेसफुली, जैसे ही डे क्लोज हुआ तो जो करंट ओपनिंग डेट है वो 7 मार्च 2022 और ओपनिंग बैलेंस जो 6 मार्च का क्लोजिंग बैलेंस था वही 7 मार्च का ओपनिंग बैलेंस बन गया और वही अभी क्लोजिंग बैलेंस है, तो दोनों सेम हो गए। तो इस तरह से आप daybook को परफॉर्म कर सकते हैं। अब इसी अगर daybook की रिपोर्ट देखनी हो तो daybook की रिपोर्ट देखने के लिए जैसे मान लीजिए हमने 6 मार्च को क्या क्या हमारे कलेक्शंस थे और क्या क्या हमने opening currency या closing currency की जो डिटेल फीड की थी वो क्या क्या थी, तो हमने फ्रॉम डेट सेलेक्ट कर ली, जिस भी डेट का आप चेक करना चाहते हैं हमने शो किया। शो करने के बाद आप यहाँ देख पा रहे हैं जो हमारा कलेक्शन था वो 1233 का था और ऊपर सबसे टॉप में दिखा रहा है कि जो ओपनिंग बैलेंस था 14,844। हमने कैश में 1060 रुपीज़ कलेक्ट किए, डेबिट कार्ड से 73 रुपीज़, UPI से 100 रुपीज़ और जो हमारा बैलेंस अमाउंट था वो 475 था। अब जो क्लोजिंग बैलेंस हो गया वो 15,904 हो गया, जहां पर opening currency की पूरी डिटेल आपको शो हो जाएगी और closing currency की पूरी डिटेल आपको शो हो जाएगी। तो इस तरह से आप डे बाय डे की रिपोर्ट भी मिल जाएगी। अगर हमको पीछे किसी डेट की रिपोर्ट चेक करनी है कि उस दिन क्या ओपनिंग बैलेंस था, क्या क्लोजिंग बैलेंस था, कितना कितना हमने किस तरह से कलेक्ट किया हुआ है और जो हमारी opening currency थी वो क्या क्या थी और closing currency क्या थी, वो आप सब चेक कर पाएंगे। उसी तरह से अगर आपने daybook की रिपोर्ट देखनी हो तो daybook की रिपोर्ट भी यहाँ पे शो हो जाएगी कि जिस दिन का daybook हम देखना चाहते हैं, हमने मान लीजिए daybook देखा तो 6 मार्च में एक हमने रिसिप्ट चढ़ी थी 73 रुपीज़ की और बिल 2 बनाए थे जिसमें हमारा कैश कलेक्शन हुआ और यूपीआई से कलेक्शन हुआ। तो टोटल हमें यहाँ पे जो बैलेंस अमाउंट अगर पीछे किसी का बचा हुआ है, पूरे जितने पेशेंट आपके पास रजिस्टर्ड है, तो बैलेंस अमाउंट भी एक साथ आपको टोटल करके दिखा देगा। और लेकिन बैलेंस अमाउंट को receipt amount, payment amount, expenses amount में ऐड नहीं करेगा, लेकिन बस आपको शो कर देगा कि ये बैलेंस अमाउंट अभी तक बचा हुआ है जो आपने लेना है लोगों से, वो आप यहाँ पे मेंटेन कर पाएंगे। और नेट अमाउंट जो है 1233, यानी इतना आपका पूरा कलेक्शन हुआ है 6 मार्च का। तो इस तरह से आप daybook की रिपोर्ट भी देख पाएंगे। अगर हम इसको और थोड़ा पीछे से देखेंगे डेट को, तो पूरे पीछे से देखेंगे तो थोड़ा सा हमने पीरियड को पीछे कर लिया तो 1 मार्च से 6 मार्च तक का दिखा, तो टोटल रिसिप्ट अमाउंट इतना है, एक्सपेंसेस अमाउंट इतना है, टोटल नेट अमाउंट इतना है। उसी तरह से जो daybook का भी आप पीछे से अगर देखना चाहें, यानी डेट को अगर हम 6 मार्च ना करके 01 मार्च कर दें और शो करें तो हमें 1 मार्च का दिखाएगा, फिर 2 मार्च का दिखाएगा, then उसके बाद 3 मार्च का दिखाएगा, 4 मार्च का दिखाएगा। ऐसी जहाँ तक हम देखना चाहते हैं, यानी जहाँ तक हमारा डे एंड हुआ है वहाँ तक की आपको पूरी डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगी विद करेंसी, विद कलेक्शन और विद वाउचर। जो जो वाउचर आपने बनाए हुए हैं वो वाउचर की भी डिटेल आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। तो इस तरह से pcsnp Ayurveda clinic software में आप daybook पूरा मेंटेन कर सकते हैं, जिससे आपका जो भी ट्रांजेक्शन्स रिलेटेड इंफॉर्मेशंस हैं उसमें कोई भी छेड़छाड़ ना हो सके, यानी कि मतलब ऐसी अनवांटेड चीज़ ना हो, आपको रोज़ का रोज़ पता चलता जाए कि कितना कलेक्शन हुआ है, कितना हमने एक्सपेंस कर दिया, कितना पेमेंट करी है, कितना रिसीव किया है, और जो भी हमारा ओपनिंग closing currency थी वो सही तरह से मेंटेन हो रही है नहीं हो रही है, ये भी आप देख पाएंगे। I hope आपको ये फीचर पसंद आया होगा। Thanks for watching this video. Have a nice day.